Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चटपटी भिंडी मसाला फ्राई। बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चटपटी भिंडी मसाला फ्राई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 300 ग्राम भिंडी ली हुई है और इसे पानी से अच्छे से धो लिया था। इसके बाद छलनी में रख दिया था तो इसका पानी सूख गया है। आप चाहें तो इसे टॉवल से भी पोंछ सकते हैं। अब हम भिंडी को कट करेंगे। तो भिंडी को लगभग हम आधा आधा इंच के मोटे टुकड़े कट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से, बहुत ज़्यादा मोटे नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा पतले भी नहीं रखेंगे। तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं मैंने भिंडी को काट के तैयार किया हुआ है। एक प्लेट में डाल देंगे। एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया हुआ है जिसे छील करके इसे भी हम ऐसे मोटा मोटा काट लेंगे। ये देखिए, चाहे तो आप लच्छे में भी काट सकते हैं और प्याज को भी हम इसी भिंडी में मिक्स कर देंगे। यहाँ पर मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली हुई हैं जिसे हम किसी भारी चीज़ से हल्का सा इस तरीके से दबाएंगे, यानी कि क्रश जैसे कर लेंगे। तो लहसुन को भी हम इसी में डाल देंगे। यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को काट के तैयार कर लिया हुआ है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर एक पैन में हमने चार बड़े चम्मच के जितना सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म हो जाएगा। आधी छोटी चम्मच अजवाइन और एक छोटी चम्मच जीरा डालेंगे और हल्का सा भूनेंगे। दो चुटकी हींग डाल दी हुई है। दो से तीन बारीक कटी हुई फ्रेश लाल और हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, और हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपनी कटी हुई भिंडी, प्याज, लहसुन। हमें किसी भी चीज़ को अलग से भूनने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब भिंडी भुनेगी तो ये साथ साथ भुन जाएंगे। अगर हम लहसुन प्याज को पहले भूनते हैं फिर वो बाद में भूनती है तो आपने देखा होगा कि जो प्याज है वो जल जाती है। तो अच्छे से मिक्स करिए, एक दो मिनट तक भून लीजिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो दो से तीन मिनट तक पहले भिंडी को बिना नमक के ही भून लीजिए, इससे भिंडी में लेस नहीं आएगा। ये देखिए, अब भिंडी को इस तरीके से आपको फैला देना है तब ताकि जो भिंडी है वो नीचे से अच्छे से फ्राई हो। बीच-बीच में आप इसे ऐसे चलाते रहिए और भिंडी को अच्छे से फ्राई कर लीजिए जब तक कि ये लगभग 80% ना कुक हो जाए। तो ये देखिए, मीडियम फ्लेम में मैंने इसे बिना ढके हुए पकाया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी देर के लिए लिड लगा के भी पका सकते हैं जल्दी सॉफ्ट करने के लिए, बट अगर आप बिना ढके पकाएंगे तो कलर बहुत अच्छा आएगा, हरा रहेगा। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्ची डालेंगे, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर डाला हुआ है मैंने। अगर आप गरम मसाला डालना चाहते हैं तो इसमें आधा छोटी चम्मच गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मसालों को इस तरीके से अच्छे से मिक्स कीजिए। आप देख सकते हैं हमारी भिंडी की सब्ज़ी में बिल्कुल भी लेस नहीं है। बट अगर आपके पास इस तरीके का कोई थोड़ा सा चौड़े मुंह वाला नॉन स्टिक का पैन है तो उसमें आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी भिंडी बनेगी, बिल्कुल भी चिपकेगी नहीं नीचे।
ये देखिए, भिंडी को मसाले डालने के बाद तीन से चार मिनट तक ऐसे मिक्स करते हुए बीच-बीच में चलाते हुए अच्छे से भुनने दीजिए। और आप देख सकते हैं हमारी जो भिंडी फ्राई है वो बन कर के बिल्कुल तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। प्याज भी इसमें जो है वो हल्की सी मिठास देगा और टेस्ट बहुत ही गजब का आता है। तो इस आसान तरीके से आप भिंडी की रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। इस भिंडी की सब्ज़ी को आप रोटी के साथ खाएं या पराठे के साथ खाएं या दाल के साथ साइड डिश के रूप में बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिए।